Hi, welcome to Math Solutions Foundation. इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे या समझेंगे 11 applications of Euclid's division lemma जो RS Aggarwal बुक में दिया हुआ है क्लास टेंथ। तो example 1 है यहाँ पर कि so that every positive even integer, हमें ये शो करना है कि हर एक positive even integer लेंगे तो उसका जो फॉर्म होगा, मतलब कि जो दिखेगा जिस तरीके से, वो 2m के फॉर्म का होगा, या फिर एवरी positive odd integer, यदि कोई odd integer लेते हैं पॉजिटिव तो वह होगा 2m plus one के फॉर्म का। ये हमें शो करना है। तो हम ये शो करेंगे Euclid's Division Lemma का यूज करके, लेकिन उसके पहले थोड़ा समझ लेते हैं कि क्वेश्चन कहना क्या चाहता है। देखिए, क्वेश्चन ये कह रहा है कि कोई भी positive integer लीजिए, तो हम यहाँ पे positive integer मतलब क्या समझते हैं, one, one two three four dot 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 dot, ये सारे नेचुरल नंबर्स को बोलते हैं positive integer. अब इन्हीं में से कोई odd number लीजिए या even number लीजिए, उसका फॉर्म ऐसा ही होगा। तो देखते हैं थोड़ा सा, जैसे कि हम 4 ले लेते हैं, तो क्या हम 4 को 2 इंटू समथिंग के फॉर्म में लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। जैसे 2 इंटू टू, सिक्स लेंगे तो क्या मिलेगा, 2 इंटू थ्री। वैसे ही 8 लेंगे तो मिल जाएगा 2 इंटू फोर। तो यहाँ पर सबको, आप सबको देख रहे होंगे यहाँ पर कि ये जो नंबर्स हैं वो 2 इंटू एम के फॉर्म के हैं। एम क्या है? Some integer, some positive integer. 4 क्या है? Positive integer है, 3 भी positive integer है, 2 भी positive integer है। तो कह रहा है कि कोई भी even number को हम 2 इंटू एम के फॉर्म में लिख सकते हैं। और वही बोल रहा है कि कोई भी odd integer लेंगे जैसे 5, तो हम लिखेंगे 2 इंटू टू प्लस वन, तो 2 इंटू एम प्लस वन ऐसा हो सकता है ना। देखिए टू एम प्लस वन के फॉर्म का हो गया। ठीक वैसे यदि हम 11 लेते हैं तो two into five plus one ऐसा लिख सकते हैं। तो इसमें क्या कह रहा है, टू एम प्लस वन के फॉर्म का ये भी हो गया। तो वही कह रहा है कि कोई भी odd number लेंगे तो इस तरह का होगा, कोई भी even लेंगे, इंटीजर लेंगे तो वो होगा टू इंटू एम के फॉर्म का। लेकिन हमें शो करना है यूजिंग Euclid's Division Lemma, इसको भूलना नहीं है। अब देखिए Euclid's Division Lemma यहाँ पर अप्लाई कैसे करेंगे, ध्यान समझिएगा। Euclid's Division Lemma ये कहता है कि कोई भी इंटीजर लीजिए पॉजिटिव, यदि हम किसी नंबर से डिवाइड करते हैं तो यहाँ पर एक कोशिएंट आता है और नीचे एक रिमाइंडर आता है, ठीक है, और इन चारों में एक रिलेशन होता है। उसी बात को हम यहाँ पर लिखेंगे। तो पहले तो यहाँ पर सॉल्यूशन में पहले आप लिख लीजिए कि लेट, हमने मान लिया कि एन एक positive integer है, तो according to Euclid's Division Lemma we can write by dividing 2, we can write by dividing n by two. देखिए यदि n को हम टू से डिवाइड करते हैं तो हम लिख सकते हैं n को, मतलब ये क्या है, n क्या है यहाँ पर, डिविडेंड है, तो डिविडेंड को लिख सकते हैं हम two into m plus r, इस तरह से लिख सकते हैं according to Euclid's division lemma. तो यहाँ पर जब n is equal to two m plus r लिख लिए तो यहाँ पर हम ये भी लिख देंगे कि वेयर आर, आर जो होता है वो हमें Euclid's Division Lemma में बताया है कि वो टू से छोटा होना चाहिए, जो यहाँ पर डिवाइजर होता है उससे छोटा होता है आर। तो two r is less than two but it is greater than or equal to zero. R या तो जीरो के बराबर हो सकता है या उससे ग्रेटर हो सकता है, बट टू से छोटा होगा, डिवाइजर से छोटा होता है। तो यहाँ पर हमने टू लिया है डिवाइजर, उसके हिसाब से हम यहाँ पे काम करेंगे। तो यहाँ पर जो आर की वैल्यू आप देख रहे हैं, यहाँ पर दो केस बनते हैं। आर की वैल्यू या तो जीरो ले सकते हैं, आर की वैल्यू या तो जीरो ले सकते हैं या फिर वन ले सकते हैं। तो दोनों के केस में हम देखते हैं कि क्या वैल्यू मिलती है एन की। तो केस वन, केस वन यदि देखा जाए तो यहाँ मिलेगा n is equal to two m plus zero. जब हम r is equal to zero लेते हैं तो यहाँ मिल जाएगा एन बराबर टू एम प्लस जीरो और एन की वैल्यू मिलेगी टू एम। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि r is equal to zero लेने पर, जो कि दो ही केस हैं, उसमें से पहले हम जीरो रख रहे हैं जब, तो टू इंटू एम मिल रहा है, which is even, which is clearly even. तो ठीक वैसे ही केस हम टू लेंगे अब। Case two, when r is one we get n is equal to two into m plus one, which is clearly odd, right. तो यहाँ पर हमें क्या मिला, मतलब कि जब हम किसी भी नंबर को, किसी भी positive integer को जब Euclid's Division Lemma के हिसाब से रखते हैं टू से डिवाइड करने के बाद, तो हमेशा दो तरह का नंबर मिलता है, वह या तो इवन मिलेगा या फिर ऑड मिलेगा। और वही यहाँ पे शो करने के लिए बोल रहा था। तो Euclid's Division Lemma से हम ये शो कर सकते हैं।